चाहूंगा कॉंग्रेस के पास कोई बड़ा नेता नहीं है गुज़ा चुनाव के लिए दिखिए मैं आपकी इस बात से कतई भी इत्तफाक नहीं रखता कि कॉंग्रेस के पास कोई बड़ा नेता नहीं है कॉंग्रेस के पास छेत्रिय इसतर पर जिला इसतर पर ब्लॉक इसतर पर हर इसतर पर नेता मौझूद है और कॉंग्रेस अब की बार एक मुद्धों के आधार पर और jard समर्थन के आधार पर चुनाव लड़ने जा रही है हालां कि जैसा कि मेरे बड़े भाई पत्रकार बर्मा साहब ने कहा मैं इस बाद से कते ही इत्तिफाक नहीं रखता कि हमारे पास कोई नेता नहीं है हमारे पास अरजन मोडवाडिया है वहाँ पर शक्ति सिंग गोहिल जी हमारे विप्रक्ष के नेता है हमारे पास शंकर सिंग बगेला जैसे छित्रे नेता है साथी साथ हमारा पूरा कांग्रेस का नेतरत्व आज गुजरात के अंदर पूरी तरह से चुनावी बिगुल बजा चुका है और चुनावी तैयारियां हमारी पिछले तीन वर्सों से निरंतर जा रही है यह बात दूसरी है कि इस बार जो गुजरात की जनता को तै करना है किस प्रकार से यह जो एक हिटलरवादी शाषन है किस प्रकार से यह शाषन जिसने हजारों हजारों लोगों के खुनों से हाथ सने हुए है ऐसे शाषन को किस प्रकार से हम उखार फैकते हैं आज इस जनता को देखना है कि हम किस प्रकार से वे लोग जो किसान और घरीब और मजबूरों की बातें करके केवल गुजरात के अंदर अद्योगिक उत्पादन की बातें करते हैं वे किस प्रकार से घरीबों का हिप कर रहे हैं इन बातों को लिकर के कांगरेस पार्टी गु पूछना चाहती है नर्यन बोधी से के सौरास्त के किसानों को किस प्रकार से आज तक नर्मदा का जल पैदा नहीं हो पाया जिससे लाखों लाख हजारों किसानों ने वहाँ परात मत्या के लिए बजबूर हो पाया हूए सुरेश महतामाच सादिख्वाफे जुड़ गए है मामंती हैं गुज़ाद परिवतन पार्टी के सुरेश ये आपका सौगत है मैं आपसे जाना चाहरा हूँ गुज़ाद परिवतन पार्टी की क्या कुछ तयारियां चल रही है उस समय सुरेश जी अवाज सुन पारे मेरी लगता है कुछ तक्सनिकी कारणों के चलते हैं संपर्ट नहीं हो पारा है हरीश जी मैं एक बार फिर से आपके पास आउंगा आपने कहा कि आपके पास दमदार वहां नेता है लेकिन क्या आप नरेंद मोदी के द्वारा जो विकास किय गया कि आप उसे नकार सकते हैं देखिए गुजरात कभी विकास के मामले में कभी पिछड़ा नहीं रहा उननी सो साथ से पूर वह मारास्ट का एक हिस्सा हुआ करता था गुजरात की भौल एक परिश्टिती इस प्रकार की है कि वह हमेशा से एक विक्षित राज्य रहा है 1981 और 85 के बाद की परिश्टितीयां देखें जिस वक्षित का शाषन हुआ करता था तब भी वहाँ पर सरवाधिक इंवेस्टर्स आया करते थे सरवाधिक उद्यों की घराने वहाँ पर अपनी उद्यों को लगाया करते थे वो परिश्टितीयां दूसरी थी आज अगर सू अगर बड़ोदा के अंदर डिजल एंजिन्स के बहुत बले कलकाहादे हैं तो वो केवर नरेंदर मोदी की देर नहीं है ये जो विकास का धाचा था ये कॉंग्रेस ने तयार किया लेकिन नरेंदर मोदी ने जो विकास का धाचा कॉंग्रेस ने तयार किया था जो गरीबो के लिए था उसको चीन करके कि अध्योग पत्यों तक सीमित कर दिया हरी जी हरी जी क्या आप ये बात मानते हैं कि आप जो गुजरात की जनता है वो आपकी पार्टी को चुनाव देगी निश्यत रूप से आज गुजरात की जनता पूरी तरह से डर और भैर मुक्त इस शासन से मुक्ती चाहती है आज गुजरात का जो आम नागरिक है गुजरात का जो गरीब है गुजरात का जो किसान है गुजरात के अंदर जो मजदूर है वो आज पूरी तरीके से नरिंद्र मोधी से तरस्त आ चुका है मैं हवाई बातें कर रहे हैं जूट के आधार पर बातें चला रहे हैं गुजरात को निश्तोनावूत करने पक्तुले हुए हैं चलिए मैं आपके पास आँगा अनर्वाग जी आपके पास आना चाहूँगा क्या कुछ आप मानते हैं आपको लगता है कि गुजरात की जनता सरकार को कॉंग्रेस को वोट दिना पसंद करेगी क्योंकि कॉंग्रेस के शासन में इतने घोटाले हुए कितनी महँगाई बड़ी है किस तरह से दाम बढ़ाए गए ये बात भखू भी जानती है जनता देखिए दो तरीके से इस चीज को देखने वाला है कि जहां जो प्रोग्रेसिव स्टेट्स होते हैं वहाँ पे थोड़ा सा प्रोग्रेस ओरियंटेड जो है लोगों का माइंडसेट होता है अगर आज के आप सिनारियों में देखें तो जो सेंटर का जो मेरा अपना एनलेसिस है सेंटर में जो घोटा ले हुए है जो तरह-तरह के स्कैम्स पिछले दुनों आए ये वोटर को कहीं न कहीं इंफ्लूएंस जरूर करेंगे और दूसरी तरीके से अगर जैसा की बात कहीं जारी के ये भी बात चल रही है मोदी के शासल में भी काफी सारे जो है प्रॉब्लम्स है तो उसको अभी तक कांग्रेस के किसी भी नेता ने जनता को लेके उस तरह से नहीं गया जो अभी तक देखने में आ रहा है जे हरी जी आपके पास आना चाहूंगा सोनिया गांदी ने साफ तोर से बात कई है कि नरिंद मुदी के समय में कोई विकास नहीं हुआ जितना विकास हुआ हमारे समय में हुआ आपको लगता है जनता इस बागते विश्वास करें कि उनकी दिश्शिक तोर पार